हेलो गाइस, स्वागत है आपका एजुकेशनल ग्रुप ऑफ उत्तराखंड में। आज हम चर्चा करेंगे एसएससी GD constable 2018-19 की जो वैकेंसी है उसकी कट ऑफ कितनी रहने वाली है। तो गाइस अगर हम यूआर की बात करें, देखिए गाइस एक तो कट ऑफ जो है ये स्टेट वाइज जाती है। कैसे जाती है गाइस? स्टेट वाइज जाती है। क्लियर? सबसे पहले आप ये अपने दिमाग में बिठा दें कि जो कट ऑफ होगी वह स्टेट वाइज होगी। सबसे ज़्यादा जो कट ऑफ जाएगी गाइस वो जाएगी बिहार, हरियाणा, यूपी और उत्तराखंड की। तो गाइस मैं यहाँ पे बात करूँगा उत्तराखंड और यूपी की। क्लियर है गाइस? उत्तराखंड की गाइस अगर 2015 की बात करें, 2015 की, 2014 में जो वैकेंसी आई थी और 2015 में उसका फिजिकल था, उसमें मेरा खुद का फिजिकल था गाइस उनतीस जून 2015 का और रिटर्न था हमारा 4 अक्टूबर सन 2015 का। मार्च लगभग 20-21 को हमारा रिज़ल्ट आउट हो चुका था गाइस। और मैं इस बार की कट ऑफ का जो एनालिसिस है गाइस वो बता रहा हूँ आपको। यूआर कैटेगरी में, यूआर में जो गाइस 65 प्लस हैं, आप लोग बोलेंगे कि 2015 में I think cut off 66 थी, लेकिन गाइस इस बार कंप्यूटराइज्ड पेपर था। Maximum candidates, maximum candidates UP और उत्तराखंड के बहुत से ऐसे हैं जिन्हें ये पता नहीं था कि नेगेटिव मार्किंग है या नहीं। उस चक्कर में उन्होंने बहुत से क्वेश्चन लीव किए हैं। तो जिन्होंने पूरे क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं उन्हें बेनिफिट मिलेगा उस बात का। जो कट ऑफ कम रहने के चांसेस है उसके बहुत सारे प्रमाण हैं, जैसे कि बावन लाख समथिंग फॉर्म थे, बावन लाख, उनमें से only thirty lakhs have appeared, सिर्फ तीस लाख लोगों ने पेपर दिया है गाइस, अराउंड 58%। ये पूरा डाटा आपके एसएससी ने अपनी साइट में डाला है। और जो वैकेंसीज हैं वो बढ़कर कितनी हो चुकी हैं गाइस, अट्ठावन हज़ार हो चुकी है। पहले ये चौवन हज़ार थी, पहले ये वैकेंसीज गाइस चौवन हज़ार थी, अब ये वैकेंसीज अट्ठावन हज़ार हो चुकी हैं। तो गाइस जो लोग उत्तराखंड में, स्पेशली उत्तराखंड में जो 65 प्लस हैं जनरल में, जनरल में जो 65 प्लस हैं, जो 70 प्लस हैं वो तो कंफर्म अपना लेके चलें, वो कंफर्म उनको रेस के लिए आएगा, क्योंकि 10 गुना बुलाना है तो आप लगाइए अट्ठावन यानी पाँच लाख अस्सी हज़ार। अगर वो पाँच लाख भी बुलाते हैं तब भी गाइस सत्तर प्लस में आराम से नंबर आ जाएगा, 65 प्लस में भी आ जाएगा। वहीं ओबीसी की बात करें हम तो प्लस माइनस रहेगा गाइस तीन नंबर।
एससी की बात करें तो प्लस माइनस इसके कंपैरिजन में, जनरल के कंपैरिजन में प्लस माइनस आठ, एसटी प्लस माइनस दस बारह। ये मैंने ज़्यादा बता दिया है, एससी और एसटी के चांसेस हैं कि लगभग सेम ही रहे। तो गाइस जिनका 65 प्लस भी बन रहा है तो आप रनिंग स्टार्ट कर दें। रनिंग के लिए आप हाल फिलहाल दो हफ्ते तक मात्र ढाई तीन किलोमीटर भागें, क्योंकि देखिए गाइस इकतीस मई को रिजल्ट आउट है, इकतीस मई 2019 को रिटर्न का रिजल्ट आउट हो जाएगा। तो गाइस आप ये मान के चलें जून 25, जून 25, जून 25 से आपके फिजिकल स्टार्ट होने वाले हैं। तो अगर आप अभी से, अगर आपने पहले कभी प्रैक्टिस नहीं की है तो आपको अभी से प्रैक्टिस करनी है। जिन्होंने पहले से प्रैक्टिस की है वे लास्ट के 20 दिन भी भागेंगे तो इनफ है उनके लिए, वो अपनी रेस खींच लेंगे। तो जिन्होंने नहीं की है वो पहले दो हफ्ते तक गाइस सिर्फ दो किलोमीटर भागें। पहले तो आप एक किलोमीटर ही भागें, इनफ है। उसके बाद आप एक किलोमीटर से दो किलोमीटर, दो किलोमीटर से आप तीन किलोमीटर, तीन से पाँच, अंतिम, अंतिम के जो आपके पच्चीस दिन बनते हैं, बचते हैं, उसमें भी यदि आप पाँच किलोमीटर पूरे भागते हैं तब भी आपका आराम से हो जाएगा। इसका फिजिकल इतना हार्ड नहीं होता है एज लाइक आर्मी। तो गाइज़ मेरा मोटिव यही था आप लोगों को बताने का कि आप लोग प्रिपेयर करें, भागें, और ये आपकी कट ऑफ थी। Thank you guys.